हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं अजय चतुर्वेदी अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज VN video editor app का मैं पूरा tutorial देने वाला हूं, यानी मोबाइल में ही आप अपने वीडियो कैसे एडिट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं VN video editor app जो है प्ले स्टोर पर बहुत अच्छी रेटिंग रखता है, लोगों के अच्छे रिव्यूज़ भी हैं और मैं भी इसको कई बार यूज करता हूं VN video editor app को। अगर आपको जनरल कामों के लिए चाहिए या फिर यूट्यूब में वीडियो बनाना है, इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाना है, रील्स बनानी है, इन सब कामों के लिए V N video V N video editor बहुत ही अच्छा ऐप है। तो चलिए हम इसकी tutorial शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आप इसे इंस्टॉल कर लें तो आपको ओपन कर लेना है। जैसे हम ओपन कर रहे हैं VN video editor को, तो सबसे पहले हमारे पास इस तरह का एक इंटरफेस आ जाता है। इंटरफेस में आप देख सकते हैं सबसे ऊपर स्टूडियो, स्टूडियो के नीचे चार चीज़ें लिखी हैं, प्रोजेक्ट, स्टोरीज, टेम्पलेट और वर्क। वर्क में वो वर्क हैं जो अभी आपके अधूरे हैं, आप उस पर और editing करना चाहते हैं। और प्रोजेक्ट्स में आपके वो प्रोजेक्ट्स होते हैं जो मतलब कंप्लीट है, आप इस पर और काम हालांकि चाहे तो कर भी सकते हैं। सबसे पहले आज मैं आपको बताऊंगा एकदम शुरुआत से, क्योंकि जब आप पहली पहली बार इस ऐप को इस्तेमाल करेंगे तब यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है इतनी सारी ये जो चीज़ें हैं ये तो आपके पास अवेलेबल नहीं रहेंगी। तो सबसे पहले आपको प्लस वाला ये जो आइकन दिख रहा है ना, आपको इसको प्रेस करना पड़ेगा, प्लस वाले आइकन को। और उसके पहले मैं बता दूं कि नीचे देखिए चार ऑप्शन दिखते हैं। एक ये होम का बटन है और ये देख रहे हैं ये आपके लिए प्रो का बटन है कि अगर आप प्रो लेना चाहते हैं। हालांकि अगर आप प्रो नहीं भी लेंगे ना तो भी ये video editor बहुत अच्छे से काम करता है। और सबसे अच्छी बात क्या है इसमें दोस्तों कि कोई वाटर मार्क वगैरह नहीं होता है, यानी हम बड़े अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देख रहे हैं ये नेविगेशन वाला जो साइन दिया है, इसमें आपको पूरा tutorial मिल जाता है और यहाँ पर आपका मिल जाता है कि आप उसे साइन इन कर सकते हैं। अगर साइन अप या साइन इन नहीं भी करना चाहते तो भी ये अच्छे से काम करता है, तो कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आती है। सबसे पहले आपको एक नया प्रोजेक्ट चूज़ करना पड़ता है। तो जैसे मैंने प्लस का बटन दबाया है, प्लस का बटन दबाने के बाद इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। सबसे पहले आप देख रहे हैं ब्लू कलर से लिखा है ना न्यू प्रोजेक्ट, और नीचे लिखा हुआ प्रोजेक्ट्स, टेम्पलेट, स्टोरी, ओवरले और ट्यूटोरियल्स। तो मैं सबसे पहले दबाऊंगा न्यू प्रोजेक्ट ऑप्शन पर। ये देखिए मैं न्यू प्रोजेक्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। मान लीजिए मुझे दो वीडियोस को जोड़ के एक वीडियो बनानी है, मैंने दो भाग में मान लीजिए, तो मैं एक एग्जांपल के लिए वीडियो ले लेता हूँ ये वाली, ये पहला, ये पहला पोर्शन चूज़ कर लेता हूँ इस वीडियो का, और दूसरा पोर्शन में ये चूज़ कर लेता हूँ। हालांकि आप चाहें तो यहाँ से फ़ोटो भी इंक्लूड कर सकते हैं, ये देखिए, और ये आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, बट अभी मैं समझाने के लिए वीडियो ही ले रहा हूँ। दो वीडियोस को लूँगा और उसे डायरेक्ट जोड़कर एक दिखा दूँगा ताकि आपको एक बेसिक आइडिया हो जाएगा कि क्या क्या आप कर सकते हैं। और ये जो नीचे एरो का साइन दिख रहा है ब्लू कलर का, इसे फिर दबा देना है। इसको दबाते ही आप इस फॉर्मेट में आ जाएंगे और ये है, आप देख सकते हैं वी एन वीडियो एडिटर का। आप इसको ज़रा ध्यान से देख लीजिए, पहली बार देखने में थोड़ा अजीब लगता है, वर्टिकल फॉर्मेट में काम करता है, काफ़ी अच्छा लगता है ये। और सबसे ऊपर जो साइन दिया है ना, ये देखिए एरो का, इससे आप बैक जा सकते हैं। उसके बाजू में आपको रेजोल्यूशन दे रही होती है कि किस पर आप काम करना चाहते हैं। ओरिजिनल रेजोल्यूशन यानी जिसमें भी आपने शूटिंग की है अपने मोबाइल कैम से या डीएसएलआर से, वो किस फॉर्मेट में की है वही का वही रहेगा। अगर जैसे हम यूट्यूब के लिए बनाना चाहते हैं तो हम इसे कर देंगे sixteen ratio nine, sixteen ratio nine कर देंगे तो ये आपका सिक्सटीन रेशियो नाइन में हो जाएगा। या, या इंस्टाग्राम पे डालना चाहते हैं तो ये आपका वन रेशियो वन में भी है, फोर रेशियो फाइव में भी है। टिकटॉक तो अब इंडिया में नहीं है, लेकिन आप इस नाइन रेशियो सिक्सटीन का इस्तेमाल यूट्यूब के शॉर्ट्स बनाने में भी कर सकते हैं। बहुत अच्छा काम करता है नाइन रेशियो सिक्सटीन यूट्यूब के शॉर्ट्स में। और टू रेशियो थ्री यहाँ पर आपको दिख रहा है, टू रेशियो थ्री से आप, और इसी तरह से थ्री रेशियो फोर है, फोर रेशियो थ्री है, थ्री रेशियो टू है, ट्वेंटी वन रेशियो नाइन है और राउंड भी है। तो मतलब आपको जैसा बनाना हो आप वो फॉर्मेट चूज़ कर सकते हैं। अभी के लिए मैं सिक्सटीन रेशियो नाइन चूज़ करता हूँ, ये एज्यूम करके कि आप यूट्यूब में पोस्ट करने के लिए कोई वीडियो बनाना चाहते हैं। आप देख सकते हैं कि इस वक्त यहाँ पर रेजोल्यूशन था, ये जो ऊपर जस्ट बटन आपको दिख रहा है, जस्ट ये जो आपकी ये बटन है, ये यहाँ पर आपको दिख रही है, ये, ये है सेविंग का बटन। तो आप किसी भी टाइम अपने प्रोजेक्ट को इसी रूप में सेव कर सकते हैं। जैसे मैं आपको सेव करके दिखाता हूँ, देखिए मैंने इसे प्रेस किया, प्रोजेक्ट आपका सेव हो गया। यहाँ पर डेट लिख के आ रही है नवंबर ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, और इसमें थ्री क्लिप्स दिखा रहे हैं, हमने टू चूज़ किया था। और क्यों ये थ्री दिखा रहा है ये आपको अभी थोड़ी देर में पता चलेगा। मैं इसको वापस खोल के दिखाता हूँ आपको। एनी टाइम इस तरह से आप प्रोजेक्ट, यानी आप किसी भी वक्त ना प्रोजेक्ट में अगर काम कर रहे हैं या अपने किसी वीडियो पे आप editing कर रहे हैं, आप छोटे-छोटे कंच में भी कर सकते हैं, छोटे-छोटे स्टेप्स में भी कर सकते हैं कि चलो पहले मैं इस वीडियो को जो इसकी कटिंग वटिंग है वो कर लूँ, फिर अ-, अगले आधे घंटे में ये कर लूँ। यानी आपके ऊपर है। बेसिकली यूट्यूब पे वीडियो बनाने के लिए तो आपको हार्डली आधा घंटा लगेगा, इससे ज़्यादा का टाइम तो नहीं लगेगा editing में। लेकिन अगर आप उससे भी कॉम्प्लेक्स लेवल की editing करना चाहते हैं तो भी आपको एक डेढ़ घंटे में आपका काम हो ही जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने दो फुटेज लिए थे, एक ये और एक ये, और ये तीसरा इसका आ रहा है कि डायरेक्टेड बाय। आप इसे उड़ाना चाहते हैं तो आपको डिलीट करना होगा। डिलीट करने के लिए आप जस्ट नीचे देख सकते हैं, नीचे आपको दिख रहा होगा टेम्पलेट, फिर उसके बाजू में फ़िल्टर, फिर है स्पीड, फिर है स्प्लिट, फिर है ट्रिम, फिर है एफएक्स और फिर है डिलीट। तो मैं डिलीट बटन को दबा देता हूँ और वो चीज़ डिलीट हो गई, यानी अब आपके पास वही चीज़ है जो इसमें हमने ली थी, सिर्फ दो। अब इसके बाद मैं आपको अभी ट्रिम करना सिखाऊंगा, क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी वीडियो में कोई ऐसा पार्ट होता है जिसे हम रिमूव करना चाहते हैं। मान लीजिए कि मैं इस पार्ट को यहाँ से रिमूव करना चाहता हूँ, मधुनाशिनी वटी एक्स्ट्रा पावर, यहाँ से मैं इसे कट करना चाहता हूँ। तो नीचे आपको दिखेगा template, filter, speed, split, trim, FX और डिलीट। इसमें ये जो चौथे नंबर का ऑप्शन आपको दिख रहा है स्प्लिट, जिसमें कैंची का निशान बना हुआ है, वो आपको ऐसे दबा देना है। दबाते ही आप देखेंगे वीडियो कट गया है और वीडियो तीन पार्ट में हो गया है। अब आप इस स्प्लिट का हम यूज कहाँ कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके बताने से पहले मैं ये भी बताना चाहता हूँ, कभी-कभी क्या होता है, गलती से हाथ हमारा कहीं भी लग जाता है और वो ऑप्शन दब जाता है, जबकि हम उसे दबाना नहीं चाह रहे होते फिर भी वो दब जाता है। तो अगर ऐसा कभी कुछ होता है तो ऐसे कंडीशन में क्या करेंगे आप कि यहाँ पर देखिए ऊपर यहाँ पर लिखा है thirty three point eight four slash three point three five dot one six, ये जो टाइमिंग लिखी हुई है, और टाइमिंग के जस्ट बाजू में आपको एरो दिख रहे हैं बैकवर्ड प्ले और फॉरवर्ड के, और उसके बाद में जस्ट एक एरो दिख रहा होगा ना, वो आपका रिवर्स का ऑप्शन है, यानी आप अपने अंडू या रिवर्स जिसे कहते हैं, यानी हमने जो काटा हम चाहते थे नहीं कटे, तो हम इस ऑप्शन को यहाँ से ऐसे प्रेस कर देंगे और आप देखिए स्प्लिट अंडू हो गया। यानी हम किसी भी एक्शन को जनरली यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ से अंडू कर सकते हैं, यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से अंडू कर सकते हैं, और एक ही नहीं कई स्प्लिट या कई अपने एक्शंस को हम अंडू कर सकते हैं। तो ये बहुत मुझे अच्छा लगता है। ये देखिए इस ऑप्शन से हम जैसे जहाँ पर थे वहाँ पर हम वापस लौट के आ जाते हैं। तो अभी मैं दिखाता हूँ स्प्लिट के हम और क्या यूज़ इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमने स्प्लिट यहाँ से किया है और हम चाहते हैं कि इतना पावर ए यहाँ तक का, यहाँ तक का पावर हम स्प्लिट कर लेते हैं। तो हमारे पास ये जो पावर ये स्प्लिट हो गई, इस स्प्लिट पोर्शन को हम कहीं भी मूव कर सकते हैं, यानी अपने हिसाब से। अगर आप चाहते हैं कि नहीं ये पोर्शन यहाँ होना चाहिए यार, नहीं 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 यार ये पोर्शन यहाँ होना चाहिए यार, तो आप अपने हिसाब से उस तरीके से उस फुटेज को मूव करा सकते हैं और इससे आपको बहुत ना अच्छा लगेगा। अच्छा, कभी-कभी क्या होता है, जो वीडियो आ रही होती है हम चाहते हैं कि उस वीडियो की आवाज़ ना आए यार। जैसे अभी इस मैं वीडियो को चलाऊंगा तो आप देखेंगे इस वीडियो का आपको आवाज़ आ रहा होगा।
इस, इसका जो कंटेंट है आप देख सकते हैं, इस पे लिखा हुआ है।
तो अगर मैं चाहता हूँ कि इसका आवाज़ मुझे म्यूट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो आपको यहाँ बटन दे रहा है ये देखिए, सबसे ऊपर म्यूज़िक का बटन है, देन उसके बाद आपको टेक्स्ट का है बटन, देन उसके बाद इंटर वीडियो का बटन है, और देन उसके बाद ये जो करंट में हम काम कर रहे हैं उस ओवरले का बटन है, और उसके नीचे ही साउंड का ऑप्शन है। तो अगर आप इसको दबा देते हैं इसको, तो आपकी वीडियो जिस पोर्शन में भी आप होंगे उस वीडियो की जो साउंड है वो म्यूट हो जाएगी। ओके, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं भाई, इस वीडियो के साथ साथ में मुझे कुछ अपनी भी अलग से आवाज़ मिले, तो आप ये भी कर सकते हैं। लाइक कैसे कर सकते हैं मैं बताता हूँ। यहाँ पर आपको सबसे पहले म्यूजिक का ऑप्शन दे रहा है। यहाँ पर आपको तीन चीज़ें मिल जाती हैं। आप अपने वीडियो में म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं, इफेक्ट ऐड कर सकते हैं और इवन आप उस, अभी करंट में उसके ऊपर वॉइस ओवर भी कर सकते हैं। तो वॉइस ओवर करना है तो आपको ये रिकॉर्ड का ऑप्शन चुनना पड़ेगा। रिकॉर्ड का ऑप्शन जैसे ये चुनेंगे, आपका वॉइस ओवर यहाँ से, अगर मैं इस वॉइस वाले बटन को दबा देता हूँ तो ये उस वीडियो के ऊपर ये एक्स्ट्रा लेयर वॉइस ऐड कर देगा। लाइक जैसे मैंने इसे ऐड किया तो अब यहाँ से ये वॉइस शुरू हो चुका है कि जैसे मैं कुछ भी बोल रहा हूँ कि हेलो, मैं यहाँ पर अपना वॉइस ऐड कर रहा हूँ एक्स्ट्रा, तो ये वॉइस मेरा ओवरले के रूप में ऐड हो गया है। मैं इसे दबा दूंगा और कहेगा आप इसे यहाँ से आप चेक भी कर सकते हैं कि क्या ऐड हुआ है। आप देखिए शुरू हो चुका है कि जैसे मैं कुछ भी बोल रहा हूँ कि हेलो, मैं यहाँ पर अपना वॉइस ऐड कर रहा हूँ एक्स्ट्रा।
पहले देख सकते हैं कि इस तरह के इसकी पैकेजिंग है, पतंजलि आयुर्वेद का ये प्रोडक्ट है। और।
और अगर आप उस वॉइस को आ, मतलब एनी टाइम आप चाहें तो उसे डिलीट भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। अच्छा, हर तो इस तरीके से मैं वॉइस का ऑप्शन आपको समझा रहा हूँ। तो आप अब आशा है कि रिकॉर्ड का ऑप्शन समझ गए हैं। इससे आप वॉइस ओवर कर सकते हैं, जो कि ना यूट्यूब में या फेसबुक में कहीं भी अगर tutorial देना हो तो बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाता है। दूसरा जो ऑप्शन होता है वो इफेक्ट का है। यहाँ से आप म्यूजिक डाल सकते हैं। लाइक जैसे मान लीजिए ये यहाँ से सबसे पहले आपको चूज़ करने से पहले आप उसका प्रीव्यू भी कर सकते हैं। प्रीव्यू कैसे कर सकते हैं, इस बटन का दबा तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा म्यूज़िक है, क्या ये आपके वीडियो के लिए सूटेबल है या नहीं है। जैसे एक मैं और दिखाता हूँ, जैसे ये देखिए, इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि आप कौन सा म्यूजिक है और आपको कौन सा म्यूजिक चूज़ करना है। मान लीजिए मैं ओ फायर इसको ही चूज़ कर लेता हूँ, तो ये मैं जो चूज़ का बटन दबाना होगा, मैं इसके सामने वाला चूज़ का बटन दबा देता हूँ। आप देख सकते हैं ऊपर एक एक्स्ट्रा ओवरले आ गई है ओ फायर लिख के। ये, ये जो लेयर आ गई है ये आपका एक्स्ट्रा इसी के लिए आई है। अब, अब क्या है कि अगर आप चलाएंगे तो ये साथ में म्यूज़िक भी ऐड होगी। ये देखिए, अगर मान लीजिए आप चाहते हैं कि भाई इसकी साउंड वैसी होनी चाहिए जो हमारे <clears throat> मतलब ज़्यादा कम कम, क्योंकि कभी-कभी हम जब म्यूजिक ऐड करते हैं तो म्यूजिक हम बहुत ज़्यादा पावर पे ऐड नहीं करते, उसकी वॉल्यूम को यहाँ से कंट्रोल करना है आपको। ये देखिए हंड्रेड, यहाँ पर आपको दिख रहा है हंड्रेड वॉल्यूम है। यहाँ से आप, वैसे मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप वॉइस ओवर के ऊपर वॉल्यूम डाल रहे हैं तो आप डालें फोर थ्री, यानी कि वन से लेकर टेन के रेंज में आप सेलेक्ट कर लीजिए। आप म्यूजिक के अकॉर्डिंग और आपकी वॉइस के अकॉर्डिंग होगा।
वैसे मेरा सजेशन ये है कि आप फोर तक ही इसे रखें, थ्री या फोर तक रख कर। और आपको यहाँ पर दो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, एक तो कैंसिल का, दूसरा है अप्लाई टू ऑल का और तीसरा है सिलेक्शन का। तो आपको ये जो तीसरा ऑप्शन है ना, ये वाला, यही सेलेक्ट करना है। अगर आप अप्लाई टू ऑल करेंगे तो आपकी जो वॉइस ओवर है उस पर भी ये अप्लाई हो जाएगा, तो आपकी वॉइस ओवर भी जो है वॉल्यूम वाइज थ्री पे पहुंच जाएगी। तो आप ऐसा ना करें, यहाँ से इसे सेलेक्ट करें। इससे क्या होगा, आपकी म्यूज़िक अब धीरे चलेगी।
सबसे पहले देख सकते हैं कि इस तरह के इसकी पैकेजिंग है पतंजलि आयुर्वेद।
ये देखिए अब म्यूज़िक भी है, अब म्यूज़िक भी उसमें ऐड हुआ है और बहुत ही कम पावर में ऐड हुआ जितना हम चाहते थे।
इसका जो कंटेंट है आप देख सकते हैं, इस पे लिखा हुआ है, इसमें आ, आपको मिल जाता है।
तो इस तरीके से ये ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अभी एक जो तीसरा ऑप्शन है ये है म्यूज़िक ऐड करने का। बेसिकली ये आपका म्यूज़िक लाइब्रेरी खुल जाएगा और आपने अगर कहीं अलग से, जैसे मान लीजिए किसी वॉइस रिकॉर्डर से कुछ वॉइस रिकॉर्ड करके रखे हैं, तो यहाँ से आप उसकी इनपुट करा सकते हैं, या अलग से भी आप कहीं से भी साउंड चूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। तो आप इधर से इसके लिए और भी साउंड के ढेरों ऑप्शन है। जब आप इस ऐप को धीरे-धीरे यूज करना शुरू करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। वैसे मैं फिर भी बता दूं, अगर आपको किसी जैसे यूट्यूब में वीडियो बनानी है तो यूट्यूब में खुद की यूट्यूब की ऑडियो लाइब्रेरी होती है। यूट्यूब स्टूडियो में सबसे नीचे ऑप्शन होता है ऑडियो लाइब्रेरी का, वहाँ से अगर आपको भी म्यूजिक चूज़ करेंगे तो आप पे कॉपीराइट कभी नहीं आएगा। हाँ, अगर आप फिल्मों के गाने वगैरह डालेंगे तो आप पे कॉपीराइट आ जाएगा। हालांकि इंस्टाग्राम और फेसबुक पे तो आप डाल सकते हैं। खैर, तो मुझे उम्मीद है कि आप ये साउंड वाला ऑप्शन आप समझ गए होंगे अच्छे से कि म्यूज़िक इफ़ेक्ट और रिकॉर्ड कैसे होता है और इसका यूज कैसे करते हैं। आपको पहले क्या है, थोड़ा सा खुद भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा खुद इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको बहुत बड़ा आइडिया हो जाएगा कि कैसे कैसे ये चीज़ें काम करती हैं। अब मैं दूसरे ऑप्शन की बात करूंगा साउंड के बाद। जो दूसरा ऑप्शन आपको दिख रहा है ये टेक्स्ट का होता है। इसमें आप S R T file include कर सकते हैं अगर पहले से आपने बनाई हुई है, या फिर आप टेक्स्ट अपने से ऐड कर सकते हैं। टेक्स्ट में भी इसमें तीन तरह के टेक्स्ट होते हैं। एक, अगर आप मान लीजिए वीडियो का टाइटल देना चाहते हैं तो यहाँ से आप टाइटल दे सकते हैं। दूसरे नंबर पर आप सब हेडिंग यानी कोई छोटा मोटा चीज़ लिख सकते हैं, और तीसरे से लिटिल बिट बॉडी टेक्स्ट आप ऐड कर सकते हैं। और नीचे कुछ थीम भी दी है, अगर आपको इन थीम में से कोई चीज़ पसंद आती है तो आप वैसा भी ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं आपको एक मान लीजिए हेडिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। जैसे मेरे को यहाँ पर एक हेडिंग ऐड करनी थी, तो मैं हेडिंग क्या ऐड करना चाहता हूँ कि मेडिसिन लाइक।
मेडिसिन, ये मैंने ये ऐड कर दी एक जस्ट मेडिसिन, बस आपको शो करने के लिए। अब आप देख सकते हैं नीचे कई ऑप्शन आ गए हैं। एक जो सबसे पहला ऑप्शन है वो आपके कीबोर्ड के लिए, दूसरा है टेक्स्ट के लिए, यहाँ से आप टेक्स्ट, और तीसरा फॉन्ट के लिए, और चौथा जो T T capital T small T वहाँ लिखा है, इसका मतलब है टेक्स्ट साइज के लिए है। और पांचवा जो आपको सर्कल दिख रहा है कलरफुल, उससे आप इसकी थीम सेलेक्ट कर सकते हैं ओवरऑल कि आपको ये कैसी दिखनी चाहिए। जैसे देखिए मैं आपको बदल बदल के दिखा रहा हूँ, आपको जैसी अच्छी लगती है आप उसे उस रूप में कर सकते हैं। लाइक अगर मैं चाहता हूँ इस तरह से ओवरले में आ जाए या इस कलर में आ जाए, तो इस तरीके से आप इसे दिखा सकते हैं। ऊपर नीचे जहाँ भी चाहे आप इसे इस तरीके से मूव करा सकते हैं और ये रहेगा। और ये जो चीज़ था ये था आपकी साइज़ के लिए मैंने बताया था, आप देख सकते हैं इससे आपकी साइज़ कितनी होनी चाहिए, आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तीसरी बात है उसके जो बाजू में एफ़ और एफ़ का ऑप्शन है, ये आपके फ़ंड के लिए है, आपको किस तरह का फ़ंड चाहिए आप यहाँ से अपने फ़ंड के हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन सा फ़ंड पसंद है, उस फ़ॉन्ट पर भी आप कर सकते हैं। जो टी का ऑप्शन है ये, ये है कि आप किस तरह का रखना चाहते हैं। लाइक आप चाहते हैं इस तरह से हो के आए तो इस तरह से भी आ जाएगा, अगर इस तरह से चाहते हैं तो इस तरीके से आएगा, इस तरह से चाहते हैं तो इस तरीके से भी आ जाएगा। इसमें क्या एनिमेशन रहेगा थोड़ा सा, अगर आप इस तरीके से चाह रहे हैं तो इस तरीके से भी आ जाएगा। तो इस तरीके से कई फॉर्मेट हैं इसके, आपको जो भी अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और अब जैसे मैं आपको यहाँ से बैक करके दिखाता हूँ, अब अगर ये चलेगा तो देखिए टेक्स्ट कैसे आएगा वहाँ पर। ये आपकी फुटेज चल रही है और देखिए ये, ये आ गया जो हमने सेलेक्ट किया था उस थीम के हिसाब से आपकी वो चलेगी। अच्छा, अगर मैं चाहता हूँ ये जो मैंने टेक्स्ट बनाई थी ये टेक्स्ट और दूरी तक चले, सिर्फ तीन सेकंड ना चले, तो मैं इसे यहाँ से इस एरो से कंट्रोल कर सकता हूँ। इस तरफ से मैं इसे जितना चाहूँ उतनी दूरी तक ले आ सकता हूँ, जितने सेकंड के लिए चाहूँ उतने सेकंड के लिए। अगर मान लीजिए मैं इतना चाहता हूँ कि इतनी दूरी तक मेडिसिन हमारी दिखे, धीरे धीरे आए, पावर में आए, तो वो इस तरीके से आ सकती है, लाइक इस तरीके से।
हेलो फ्रेंड्स, अपने वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ।
ये देखिए मेडिसिन आ गई और जब तक ये रहेगा चलेगा। और एक ही समय में आप मल्टीपल टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। लाइक अब यहीं पर आप चाहते हैं कि यहाँ पर एक दूसरी भी एक टेक्स्ट ऐड हो जाए जिसमें हम लिख दें, क्या लिख दें कि प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब, प्लीज़ सब्सक्राइब, तो लाइक ये हमने एक ऐड कर दिया है प्लीज़ सब्सक्राइब, ये यहाँ पर। और हम चाहते हैं कि ये भी चलता रहे भाई साथ में। तो अब आप देखिएगा, अब आपको दिखेगा
आप देख सकते हैं।
इस पर लिखा हुआ है, इसमें आपको मिल जाती है।
कि इस तरीके से मेरा मतलब है कि आप टेक्स्ट जो है जहाँ पर भी जितनी बार चाहें उतनी बार आप लगा सकते हैं, टेक्स्ट का पूरा खजाना लगा सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अपने वीडियो में मैं आपका मैं आज आपसे अपना एक्सपीरियंस
<laughs> सही बताएं तो जैसे आपको बस क्या करना है, टेक्स्ट का बटन दबाना है और इतनी तरह के ऑप्शन हैं, खुद ही यूज कर करके देखिए आपके वीडियो के हिसाब से जो भी आपको सूटेबल लगे। जैसे इस तरह का कुछ आपको करना है लाइक, तो आप यहाँ भी कर सकते हैं, हैं? आप इससे भी कर सकते हैं और आप चाहो तो इसे ऐड भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे सरप्राइज लिखा है, हमें सरप्राइज नहीं लिखना भाई, हमें उसकी जगह कुछ अच्छा लिखना है लाइक, तो हम लिख सकते हैं हेलो। ये देखिए मैंने लिख दिया हेलो, और ये आपका यहाँ पर बेसिकली ऐसे हो जाएगा बस। फिर क्या, जब आप चलाएंगे इस तरीके से ऐसे लिख के हेलो,
मैं आज आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ इस मेडिसिन।
और आप किसी भी वक्त किसी भी टेक्स्ट को अपने हिसाब से ना ऐड कर सकते हैं कि वो कहाँ पर दिखना चाहिए। अब, अब, अब देखिए,
मैं आज आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ इस मेडिसिन के रिगार्डिंग।
तो अब इस तरीके से मेरा कहने का मतलब है कि ये टेक्स्ट लगा सकते हैं। अच्छा, किसी चीज़ को लगाना एक अलग बात है, फिर उसे कंट्रोल करने का अलग बात है। आपने लगा लिया, फिर आपको लगा अरे यार गड़बड़ हो गया यार, तो हमें इसे डिलीट करना है, तो आप बस उसे सेलेक्ट कीजिए। ऊपर देखिए आपके पास ऑप्शन आ जाएगा एडिट, यानी आप उस टेक्स्ट को एडिट भी कर सकते हैं। मोशन, आप चाहते हैं वो टेक्स्ट मोशन में आए, ये एक एडवांस ऑप्शन है। जब मैं इसकी कभी आगे वीडियो बनाऊंगा ना, अगर आपको ये सीरीज अगर मेरी चल गई वी एन वाली, तो आपका मतलब टारगेट मैं रखता हूँ वन थाउजेंड व्यू और हंड्रेड लाख, अगर इतने भी हो जाते हैं इस वीडियो पे तो मैं इसका अगला एडवांस पार्ट भी बना दूंगा। अभी दोस्त मैं ज़्यादा उतना डीप में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तीसरा है की फ्रेम, कर्व, डुप्लीकेट और डिलीट। तो मेरे कहने का मतलब अगर आप इसे एनी टाइम हटाना चाहते हैं, आप डिलीट यहाँ से दबाइए और वो आपका वहाँ से रिमूव हो जाएगा। डिलीट दबाइए, रिमूव हो जाएगा। डिलीट दबाइए, टेक्स्ट रिमूव हो जाएंगे। इस तरीके से टेक्स्ट आप लगा सकते हैं और टेक्स्ट यहाँ से इस तरीके से रिमूव भी किए जा सकते हैं। तो मेरे को आशा है कि आप ये टेक्स्ट वाला ऑप्शन समझ, समझ गए होंगे। मैं चाह रहा था कि आपको ऐसे कंप्लीट tutorial दूं कि आप एटलीस्ट यूज करना तो सीख ही जाए कि अब आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक बार आदमी किसी चीज़ को यूज करने लगता है ना तो फिर एक्स्ट्रा ऑप्शन तो वो खुद ही सीख लेता है। जैसे अगर किसी ने एक बार अगर मोटरसाइकिल चलानी सीख ली तो फिर मोटरसाइकिल से अगर वो आगे चाहे तो स्टंट भी कर सकता है, क्योंकि बेसिकली मोटरसाइकिल जो चलानी है वो तो उसे आ गई है। अब मोटरसाइकिल वो कैसे चलाता है ये उस पर डिपेंड करता है। इसी तरीके से दोस्तों मैं जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको सिखा देता हूँ। इसके बाद आप एडवांस लेवल पे भी जा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अगर आप चाहेंगे तो वो एडवांस वाली वीडियो भी मैं बना दूंगा। खैर अब हम जो तीसरे ऑप्शन की बात कर लेते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखता है कि अगर आप मान लीजिए ये एक वीडियो चल रही है, आप चाहते हैं कि यहाँ ऊपर मैं कुछ और भी रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। मान लीजिए मैं, उम, एक ऊपर एक, मैं दिखाता हूँ, मान लीजिए मैं नीम का पत्ता दिखाना चाहता हूँ, एक, एक मान लीजिए बस, तो ये अभी वीडियो पे हूँ, मुझे फ़ोटो के सेक्शन में आना पड़ेगा। मैं कोई भी एक छोटा सा चूज़ कर लेता हूँ, चलिए यही मान लीजिए चूज़ कर लेता हूँ, बाबा रामदेव वाला अच्छा लग रहा है। और यहाँ से मैं इसकी साइज कंट्रोल कर पाऊँगा, आप देख सकते हैं कितना बड़ा मुझे ये चीज़ दिखाना है। मान लीजिए मुझे इतना छोटा ही दिखाना है तो मैं इसे यहाँ पे ऐसे रख दूंगा। नीचे आप देख सकते हैं फिर से ऑप्शन आ जाएंगे रिप्लेस। रिप्लेस का मतलब आप इसको एनी टाइम रिप्लेस कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि नहीं इसकी जगह कुछ और होना चाहिए था। मोशन में ला सकते हैं, की फ्रेम कर सकते हैं, डुप्लीकेट डिलीट भी कर सकते हैं। कितने टाइम के लिए रहेगा इसके लिए आपको इसको मूव कराना पड़ेगा। आप देखिए ये मैं मूव करा के दिखा रहा हूँ कितने देर तक ये रहना चाहिए आपकी वीडियो में। जैसे मान लीजिए मैं सेट कर देता हूँ इसे सिक्सटीन सेकेंड, तो ये सिक्सटीन सेकेंड तक आपको इसी जगह पर दिखेगा आपकी वीडियो में। जैसे मैं अभी मान लीजिए बटन चला रहा हूँ और आप देखिए ये एंट्री हो गई उस छोटी। आप इस, इस तरह से आपने कई वीडियोस देखे होंगे। जैसे मान लीजिए आपको स्मार्टफोन वगैरह का कोई रिव्यू वगैरह कर रहे हैं तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि ऊपर, या आप कुछ भी मतलब tutorial सा दे रहे हैं या कोई चीज़ हाईलाइट आप बोल रहे हैं और चाहते हैं कि बैकग्राउंड में ये चीज़ें भी दिख जाएँ आपके व्यूअर्स को, तो ये दिख सकती हैं और काफ़ी अच्छी लगती हैं और बहुत यूज़फुल होती हैं ये चीज़ें। एनी टाइम आप उस चीज़ को डिलीट भी कर सकते हैं, जैसे आपको डिलीट का ऑप्शन दबाना है और वो चीज़ वहाँ से हट जाएगी। यानी बहुत ही प्यारा सॉफ्टवेयर है दोस्तों, मतलब चलाने में आपको फुल कंट्रोल का एहसास होगा कि हाँ मैं कुछ भी कर सकता हूँ। क्या है नए नए में डर क्या लगता है हम लोग को कि हम जैसे यूज कर रहे हैं, अरे यार ये तो गलत डल गया, इसको, इसको कैसे हटाएं। शुरुआत में जब मुझे, मैं यूज करता मुझे यही समस्या आती थी, मैंने डाल तो दिया इसे हटाऊं कैसे। तो कभी-कभी मुझे पूरी वीडियो फिर से बनानी पड़ती थी क्योंकि वो editing में जानता नहीं था यार ये रिमूव कैसे करें, डन कैसे करें। कई छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, अम, जैसे कि मान लीजिए वीडियो आप चाहते हैं भाई मैं इस वीडियो पे इस पोर्शन पे मैं चाहता हूँ मान लीजिए कि भाई मेरे हाथ वाथ ना दिखे, बस मेडिसिन ही दिखे, तो आपको किसी भी उस वीडियो पे सेलेक्ट करना, जैसे इस वक्त देखिए मैंने सेलेक्ट कर रखा है, ये देखिए मैंने वीडियो को क्लिक किया तो वो सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट होने के बाद अब उस वीडियो को मैं टेढ़ा मोड़ा ये जैसा आप चाहे वैसा कर सकते हैं। लाइक ये देखिए मैं जूम करके दिखा रहा हूँ उस वीडियो को। आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो ऐसे दिखे भाई बाकी पोर्शन कट जाए तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। मैंने इतना पोर्शन कर दिया, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए अब चलेगी वीडियो, जूम में चल रही है, इतना, इतना पोर्शन जितना मैंने काट के रखा है, और आपको ये चीज़ जूम के हिसाब से दिखेंगी, ये देखिए। तो अगर आप चाह रहे हैं कि इस तरह की कभी वीडियो बनानी है, और ख़ासकर जब आप वीडियो नाइन रेशो सिक्सटीन में बनाएंगे तो ये ऑप्शन बहुत काम में आता है दोस्तों, क्योंकि नाइन रेशो सिक्सटीन करने से वीडियो ऐसे कटने लगती है जनरली। तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके हमें एक्चुअली में इसे छोटा कर देना होता है, लाइक ये देखिए, और फिर आप इस पर एडिट कीजिए। तो अगर ये नाइन रेशो सिक्सटीन में भी अभी वीडियो चलेगी तो लोगों को दिखेगी इस तरीके से, नहीं तो पहले नहीं दिखती थी। तो इस तरह के यहाँ आप वीडियो को सेलेक्ट करके और रेशियो चेंज करके अपने हिसाब से आप बहुत सारे ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं।
लाइक अभी मैं वैसे कर देता हूँ जैसे ये थी, ये हो गई वैसे क्या वैसे ही। इसके अलावा अभी मैं दिखाता हूँ, कभी-कभी हम लोग ना हमें टेक्स्ट ऐड करना पड़ता है, तो लाइक हम यहाँ से, अ, वीडियो फ़ोटो पे जाते हैं। अभी मैं आपको फ़ोटो ऐड करके दिखाता हूँ कोई एक, लाइक मैं ये फ़ोटो मान लीजिए मैं चूज़ करना चाहता हूँ अपने वीडियो के लिए। अब ये फ़ोटो देखिए अच्छी तो लगेगी नहीं, अभी इतना छोटा सा है, और तो इसके लिए नीचे आपको इस तरह पिंच टू जूम का ऑप्शन मिलता है। आप पिंच टू जूम कीजिए, देखिए जैसे मैं अभी पिंच टू जूम कर रहा हूँ। पिंच टू जूम करने से क्या होगा, इसका टा-, टाइम लाइन बढ़ जाता है। तो जैसे ही आपका ये टाइम लाइन बढ़ जाएगा आपको ये चीज़ें बड़ी बड़ी दिखने लगेंगी। अब देखिए अब आपको ये फ़ोटो बड़ा दिखने लगा। अब आपको उस फ़ोटो को सिलेक्ट करना है और जहाँ भी आपको जैसा भी ले जाना हो ले जा सकते हैं। जैसे मैं इस वक्त इस चाहता हूँ कि यहाँ पर है, ये जो क्रॉस का बटन है ये भी ना देखे, तो क्रॉस का बटन ना दिखे तो इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ लाइक that. और अब मैं चाहता हूँ हाँ ये सही है पास। अब यहाँ पर लिखा है तीन सेकेंड, आप नीचे देखिए, क्योंकि अगर मैं इसको अभी चलाऊँगा तो सिर्फ तीन सेकेंड चलेगी ये वीडियो, मतलब ये जो फ़ोटो है मेरा। मैं चाहता हूँ नहीं तीन सेकेंड नहीं भाई, ये थोड़ा ज़्यादा चले, तो मैं इसको यहाँ से बढ़ा या घटा सकता हूँ। लाइक मैंने अभी इसको बढ़ा के कर दिया, आप देखिए फिफ्टीन सेकेंड कर दिया, तो अब ये फिफ्टीन, फिफ्टीन सेकेंड आपके पास ये इस तरीके से आएगा। तो इस तरीके से आप मल्टीपल इमेज लगा सकते हैं, कोई रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं, और या आप चाहते हैं कि अपना शक्ल ना दिखाएं, जैसे कि अभी इस वक्त वीडियो में मैं देखिए मेरी शक्ल नहीं दिख रही है, अब बस इमेजेस दिखा करके अपने वॉइस ओवर करके भी वीडियोस पे बना सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी आपके लिए बहुत यूजफुल है। तो दोस्तों मैंने देखिए आपके लिए तीन चार, अ, ऑप्शंस जो इसके मेन मेन थे, साउंड का ऑप्शन, टेक्स्ट का ऑप्शन और इस ओवरले का ऑप्शन जहाँ से आप एक साइड पर अपना एक्स्ट्रा फ़ोटो या वीडियो दिखा सकते हैं, और चौथा ऑप्शन जहाँ से आप एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, ये मैंने आपको बताया है। तो अब कुछ और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं दोस्तों। हम्म, ट्रिम में मैंने पहले ही बता दिया कि ट्रिम से क्या होता है, हम वीडियो के किसी भी पोर्शन को इधर उधर जहां अपने मर्जी से चाहें हटा वटा सकते हैं। दूसरी बात ये पिंच टू जूम और पिंच टू, ये अगर आप चाहते हैं कि बहुत आपकी लंबी वीडियो बन गई, आप छोटे में काम करना चाहते हैं, तो इस तरह से देखिए मैं इसे छोटा कर रहा हूँ। अब आपकी वीडियो काफ़ी छोटे टाइम में हो गई, ये देखिए अभी आपके लिए काफ़ी ईजी हो गया कि आप आसानी से इसमें नेविगेट कर सकते हैं। आप ऐसे पकड़िए, जहाँ जाना है वहाँ जाइए, और अब आपको लगता है कि यार इस पोर्शन पे मुझे काम करनी है, इस पोर्शन पे, तो आपको क्या करना है, बस आप इसे इस तरह फैला दीजिए, यानी जूम आउट कर दीजिए। अब ये आपकी वीडियो लंबी हो गई, मतलब ये, ये टाइम फ्रेम लंबा हो गया। अब आपको यहाँ पर काटा छाटी करनी है, जो भी करना है आप वो काम कर सकते हैं। मान लीजिए आप चाहते हैं कि मैं बहुत तेज़ी से इस भाग में मूव करूँ, यानी मैं स्पीड हटाना चाहता हूँ यार, तो मैं आपको नीचे के अब ऑप्शन दिखाना शुरू करता हूँ। लाइक एक ये टेम्पलेट, आप इससे टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं, किस तरह के आपको टेम्पलेट्स चाहिए। इसमें बने बनाए आपको टेम्पलेट मिल जाएंगे, उन टेम्पलेट से आपको जो भी सूटेबल लगता है वो ऑप्शन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है फ़िल्टर, फ़िल्टर से क्या होगा कि आपके पास ढेर सारी मतलब थीम्स वगैरह टाइप की आ जाएंगी। आप मैन्युअली भी इसे कर सकते हैं, लाइक इस तरीके से, जैसे मान लीजिए इस वीडियो को आपको एक्सपोजर बढ़ाना है या एक्सपोजर घटाना है, इससे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या कॉन्ट्रास्ट आपको यहाँ से घटाना है या आपको कॉन्ट्रास्ट यहाँ से बढ़ाना है, ये सब कर सकते हैं आप। ब्राइटनेस जैसे यहाँ पर है आपकी, देखिए ब्राइटनेस आपको बढ़ानी है या ब्राइटनेस घटानी है उस वीडियो की, सैचुरेशन, विंटेज, तो वाइब्रेंसी, टेम्परेचर, तो शार्पनेस अगर आप चाहते कि नहीं नहीं आपकी वीडियो थोड़ी सी शार्पन होनी चाहिए तो लाइक ये देखिए टेक्स्ट कितने शार्पन दे, तो आप अपने हिसाब से इस चीज़ को एडजस्ट कर सकते हैं। और नीचे आपको फिर तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, टिक मार्क अगर लगा देंगे तो अप्लाई टू ऑल, यानी वीडियो के सभी भाग में वैसे ही चेंजेस आ जाएंगे जिस तरह से थीम आप सेलेक्ट कर रहे हैं। या आप तो फ्रेंड्स मैं आपको अब नीचे वाले कुछ ऑप्शन समझा देता हूँ। टेम्पलेट्स मैंने आपको समझा ही दिया। अगला ऑप्शन है फ़िल्टर, फ़िल्टर भी मैंने आपको समझा ही दिया। उसके बाद है अति स्पीड। मान लीजिए वीडियो के किसी पर्टिकुलर भाग में आप चाहते हैं स्पीड तेज़ हो जाए, लाइक यहाँ पर देखिए मैंने उठा दिया है, तो जो पंद्रह सेकंड की फुटेज होगी अब वो ग्यारह सेकंड में आ जाएगी। और जिस पार्ट से आप ये कराना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। जैसे अब हम इसी वीडियो को चलाएंगे, आप देखेंगे कि तेज़ी से भाग ये निकलेगा। ये देखिए इतना पोर्शन बहुत फास्ट तरीके से निकल गया है। और एनी टाइम आप उसकी स्पीड को वापस रेगुलर मोड पे ले जा सकते हैं। लाइक ये जैसे आपको दिख रहा है, आपको इस बटन को ऐसे प्रेस कर देना और सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अलग-अलग मोड अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं और वीडियो की स्पीड को भी घटा और बढ़ा सकते हैं। वीडियो की स्पीड को घटाने बढ़ाने से क्या होता है, पर मैं यही सजेशन करूंगा कि आप बहुत ज़्यादा वीडियो की स्पीड को ना घटाएं बढ़ाएं। इससे क्या होगा कि जब आप उसे फिर कंपाइल करेंगे इस पूरे चीज़ को, वो कंपाइल नहीं होगा ठीक से वो। तो इसीलिए स्पीड को जहाँ भी ज़रूरत हो थोड़ा बहुत घटा बढ़ा सकते हैं, पर पूरे ओवरऑल वीडियो पर स्पीड का करेंगे तो शायद ये ऐप जो है डिपेंड करेगा फिर आपके हार्डवेयर पर। अगर आपका फ़ोन काफ़ी वो है कम रेंज का है तो उसमें उसको प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों। इसके बाद मैं ऑप्शन आपको बताना चाहूँगा, स्पीड हो गई, स्प्लिट हो गई, ट्रिम आपने देख ही लिया है। ट्रिम से क्या है, वीडियो के किसी एक पोर्शन को हम ट्रिम कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, तो इसमें ऐसा कुछ खास नहीं है। एफेक्ट्स जो है कुछ खास इफ़ेक्ट्स होते हैं दोस्तों, किसी वीडियो के किसी पोर्शन पे आप लगाते थे इस तरीके से देखिए, आपको किसी भाग को आप इस तरह से हाईलाइट करना चाहते हैं, इस तरीके से कुछ अलग दिखाना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से उस चीज़ को शो कर सकते हैं। तो ये आपको डिसाइड करना होगा कि आपको किस तरह का शेकी इफ़ेक्ट लाना है या जूम इन इफ़ेक्ट लाना है या इस तरह का इफ़ेक्ट लाना है। आप मतलब जो भी अच्छा लगे आप अपने हिसाब से इस पोर्शन को एफएक्स वाले पोर्शन से जा कर के सेलेक्ट कर सकते हैं। डिलीट मतलब सीधी सी बात है, जो वीडियो का पोर्शन है इस वक्त करंट में आपको वो डिलीट हो जाएगा। अगर डिलीट हो गया तो डरने की बात नहीं, अंडो ऑप्शन दबाइए, वापस वो क्लिप आपके नीचे टाइमलाइन में ऐड हो जाएगा। उसके बाद है एक्सट्रैक्ट ऑडियो का ऑप्शन। कभी-कभी आप चाहते हैं कि यार जिसका वीडियो का ऑडियो है वो मेरे पास आ जाए, तो आप इस तरीके से करेंगे तो ये देखिए ऊपर एक नई ओवरले चढ़ गई है, वो उसकी ऑडियो है।
तो इस तरीके से आप उसका ऑडियो वापस लेके आ सकते हैं। या आप चाहते हैं नहीं नहीं मुझे मुझे नहीं करना है काम, तो आप एनी टाइम उससे वो कर सकते हैं और वो चीज़ पीछे चली जाएगी। तो इस तरीके से ढेरों ऑप्शन है। अब मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा, वॉल्यूम है, हालांकि मैंने पहले बताया था, इससे आप वीडियो की वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं और फेड इन फेड आउट से कहाँ पर वीडियो आराम से आए, कहाँ पर वीडियो की वॉइस आराम से जाए, इन सब चीज़ों को यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है वो है बॉर्डर का, यानी आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो में एक बॉर्डर लग जाए तो किस कलर की बॉर्डर चाहिए आपको, आप वो यहाँ पर चीज़ें कर सकते हैं। और फिट है, क्रॉप है, रोटेट भी है, आप चाहे तो वीडियो को रोटेट कर सकते हैं, मिरर कर सकते हैं, फ्रीज कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, इवन जूम कर सकते हैं और फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको वीडियो बनाने के लिए जितने भी बेसिक ऑप्शन हो सकते थे मैंने अपनी इस वीडियो में आपको बता दिया है। और अगर आपको और भी कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर उसका प्रॉपर आंसर दूंगा। वीडियो काफ़ी बड़ी है पर ठीक है, अगर कोई समझना चाहता है तो इतना तो वो समझ ही सकता है इस वीडियो को देख के कि वीडियो कैसे बनाए। अगर मेरा जो टारगेट है वन थाउजेंड व्यूज़ का और हंड्रेड लाइक्स का ये हो जाता है तो मैं इस वीडियो का और अच्छे से फुल डिटेल में बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। भाई लोगों का भला हो तो मुझे भी अच्छा लगता है। तो ऊपर सेव का ऑप्शन था, जैसे मैंने पहले बताया था, इससे आप वीडियो सेव कर सकते हैं, एनी टाइम उसे फिर वापस एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर है असली बटन दोस्तों, यानी कंपाइल का। तो जब कंपाइल पे आएंगे आपको रिजोल्यूशन मिलेगा। आप वीडियो किस रिजोल्यूशन में बनाना चाहते हैं, सेवन ट्वेंटी पे या फुल एच डी पे या फिर क्वाड एच डी पे, तो इस तरह से सारे ऑप्शन आपके सामने ही हैं। वैसे मैं जनरली फुल एच डी बनाना प्रेफर करता हूँ क्योंकि आजकल सबका फ़ोन फुल एच डी तो होता ही है। क्वाड एच डी में एक तो वीडियो बनाई जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन साइज़ बड़ा हो जाता है आपकी फ़ाइल का। दूसरी बात, अपलोड करने में दिक्कत आती है, उतना डेटा होना चाहिए। तीसरी बात कि लोग फोर के में जनरली देखते नहीं हैं। आप अपने फ्रेंड्स में से कितने को जानते हैं जो सिर्फ फोर के में ही वीडियो देखते होंगे यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम पे या कहीं यहाँ पे? तो मुझे लगता है मेरे जो फ्रेंड सर्कल है उसमें दस में से एक बंदा ही आज चाहता है कि मैं सिर्फ फोर के में ही यूट्यूब के वीडियो देखूं। जनरली लोग फुल एच डी तक प्रेफर करते हैं क्योंकि फ़ोन भी लोगों के फुल एच डी रहते हैं, तो फोर के वीडियो देख के करेंगे क्या जब फ़ोन ही फुल एच डी है, इसकी स्क्रीन फुल एच डी है। खैर फ्रेम भी मैं बताना चाहूँगा, फ्रेम का साइज़ जितना छोटा होता है वीडियो की साइज़ उतनी छोटी होती है। फ्रेम जितना आप बड़ा करेंगे वीडियो की स्मूथनेस उतनी ज़्यादा हो जाती है, लेकिन वीडियो का साइज़ भी बढ़ता जाता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप थर्टी फ्रेम पर सेकंड भी रखते हैं या ट्वेंटी फाइव फ्रेम पर सेकंड भी रखते हैं तो वो अच्छा माना जाएगा, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा एटलीस्ट थर्टी रख दिए। थर्टी आजकल क्या है, सभी कैमरे में बाय डिफ़ॉल्ट भी आता है। आप कैमरे से कोई रिकॉर्डिंग करते हैं, आप किसी भी फ़ोन का रिव्यू देख लीजिए, सब में कहते हैं कि भाई इस कैमरे में One eighty thirty F P S support है, सिक्सटी एफ पी एस का नहीं है। कुछ फ़ोनों में सिक्सटी एफ पी एस का होता है, कुछ में नहीं होता है, लेकिन थर्टी एफ पी एस तो सब में होता है। तो ये ऑप्शन सबसे बेस्ट है, सबके फ़ोन में आसानी से चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो में क्वालिटी दिखे तो डेफिनेटली आप सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड कीजिएगा, लेकिन ध्यान ये रखिएगा कि सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपकी जो वीडियो जो आपने शूट की है वो भी sixty frame, sixty frame पर सेकंड की होनी चाहिए, तभी स्मूथनेस देखेगी। ऐसा नहीं कि आपकी वीडियो ही थर्टी फ्रेम वाली है और आप इसमें सिक्सटी फ्रेम सेलेक्ट कर रहे हैं। और ये बिट रेट, बिट रेट जितना ज़्यादा कम करेंगे उतना ज़्यादा वीडियो की साइज़ कम होगी, और बिट रेट जितना ज़्यादा हाई करेंगे उतने उसकी साइज़ बढ़ती चली जाएगी। दूसरी बात, बिट रेट बहुत ज़्यादा कम करेंगे तो थोड़ा वीडियो चौपी सी दिखेगी, बहुत ज़्यादा फास्ट कर देंगे तो रेंडरिंग में दिक्कत आएगी। इसीलिए मैं चाहूँगा कि आप, अ, टेन से लेकर के थर्टी फोर्टी के बीच में अपनी बिट रेट को रखिए। और एक्सपोर्ट ओरिजिनल है तो अगर आप चाहते हैं कुछ भी चेंज नहीं करना, जो है जैसा वैसे ही एक्सपोर्ट हो जाए तो आप उसे सेलेक्ट कीजिए। मैं अपने हिसाब से सेट करता हूँ, इसलिए मैं अपने हिसाब से सेट कर रहा हूँ। फिर उसके बाद आपको ये टिक का ऑप्शन है, जैसे ही आप ये टिक का ऑप्शन दबा देंगे आपकी वीडियो इस तरीके से रेंडर होने लगेगी। आप देखिए आपका ये वीडियो जो है अब रेंडर होने लगा है। वीडियो को रेंडरिंग होने में थोड़ा टाइम लगता है। अब तो जब तक ये वीडियो रेंडर हो रहा है मैं आपको कुछ और बातें या बताता हूँ, और इस पोर्शन को मैं स्किप भी कर सकता हूँ, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कुछ बातें आपको बता दूँ। VN video editor सबसे पहले बात फ्री ऐप है, बहुत ही इजी टू यूज़ है और ना हर फ़ोन में चल जाता है। ऐसे तो अभी और भी हैं, जैसे काइन मास्टर है, मैं उसे भी बताऊंगा, उसके ऊपर भी मैं कोर्स लेके आ सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन, अ, पहले मेरे व्यूअर्स तो हों, अगर आप लोगों की डिमांड होगी तो उसका भी कोर्स ले आऊँगा कि काइन मास्टर से कैसे ऐड कर सकते हैं, काइन मास्टर से कैसे एडिटिंग कर सकते हैं। और डिटेल चाहिए तो मैं फुल डिटेल बनाने को तैयार हूँ, पूरा एक दो घंटे जितने भी घंटे की वीडियो हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सबसे पहले मुझे उसका रिकॉग्निशन तो मिले, जैसे मैंने वीडियो बनाया है तो आप उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और VN video editor आपको बहुत काम करेगा, अ, मुझे पूरा भरोसा है। अगर आप यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम पे रील्स बनाना चाहते हैं ना तो बड़ा ही इजी, इजी टू यूज है, पैसा वैसा देने का कोई चक्कर नहीं है। बाकी काइन वाइन मास्टर में तो क्या है ना, उसका वाटर मार्क आ जाता है, वाटर मार्क आने से थोड़ी दिक्कत होती है। विदाउट वाटर मार्क के आप करेंगे तो ज़्यादा वीडियो प्रोफेशनल दिखती है, तो इसलिए मैं वीडियो, वीडियो, वीडियो एडिटर काफ़ी प्रेफर करता हूँ। और एक बार में आप हंड्रेड प्रोजेक्ट इस पर चला सकते हैं, तो हंड्रेड प्रोजेक्ट से जब ऊपर होगा तब ये आपको कहेगा कि कुछ प्रोजेक्ट डिलीट कीजिए, जो कि कोई बड़ा टास्क नहीं है। मैं खुद भी इतने दिन से एडिटिंग करता हूँ, लेकिन कभी भी हंड्रेड प्रोजेक्ट तो नहीं होते मेरे, एट ए टाइम दस बीस पंद्रह इतने ही पे रह जाते हैं प्रोजेक्ट। तो दोस्तों इस तरह से ये वीडियो कंपाइल हो रहा है। मैं थोड़ा सा इस वीडियो का पोर्शन स्किप कर दूंगा ताकि आपको मतलब ज़्यादा बोर ना फील हो। तो मिलते हैं अब इसकी पूरी ओवरऑल, अ, कंपाइलेशन के बाद।
तो इस तरीके का आ जाता है। यहाँ से आप वीडियो की टाइटल ले सकते हैं कि मतलब जैसे वीडियो का जो भी टाइटल देना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे एक टाइटल दे देता हूँ वी वी वी, ठीक है। और यहाँ पर आप इसके बारे में डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, नहीं भी लिखना चाहते तो मत लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। डायरेक्ट अगर आप टाइटल नहीं भी डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आता है save to album. Save to album दोस्तों आपको ज़रूर दबाना है और सेव टू एल्बम आपका ऑप्शन देने से पहले ये आपको एक पाँच सेकंड का ऐड दिखाता है। तो फ्री ऐप है, पाँच सेकंड का ऐड देखने में जाता ही क्या है, बहुत ज़्यादा ऐड तो आते नहीं इस पर। एक बार खोलते वक्त ऐड आता है, एक बार वीडियो का कंपाइलेशन के वक्त ऐड आता है। पाँच सेकंड की ऐड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसके बाद आपको ये ऑप्शन आ जाता है सेव टू एल्बम, तो आपको यहाँ दबा देना उसको सेव टू एल्बम। आपकी चीज़ सेव हो चुकी है आपके एल्बम में। अब सेव कैसे हो चुकी है ये देखिए, ये गैलरी है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपकी वीडियो यहाँ पर ऐड हो गई है। आप, आप जो भी यहाँ चलाना चाहते थे उसे चला सकते हैं, अपलोड करना चाहते हैं या जो भी कुछ करना चाहते हैं आप उसका आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आज आपको पूरा बेसिक tutorial दे दिया है कि कैसे हम वीडियो बनाएं, कैसे V V N video editor हम चलाएं। ये देखिए ओपनिंग के वक्त फिर से पाँच सेकंड का ऐड आता है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरे द्वारा बनाया गया वीडियो अच्छा लगा हो या कोई आपके मन में प्रश्न हो तो कृपया मुझे ज़रूर लिखिएगा। Thank you very much. जय हिंद।